एक टॉपिक का दो तीन मेथड बताने वाले हैं, जिससे दिल करे उससे एग्जाम में सवाल बना के आइएगा, लेकिन इस बार गलत बना के खाली मत आइएगा, सही बना के चल आइए, रिजल्ट डेफिनेटली हो जाएगा, इसकी हम गारंटी ले लेंगे। खाली गलती से बचे, बेसी नहीं पढ़ना है, बेसी पढ़ने का कोनो जरूरत है ये नहीं है। जितना पढ़े हैं उतना का बढ़िया से रिवीजन करिए और डाउट दिमाग से खत्म करिए। आ देखिए सवाल कैसे बन जाएगा और रिजल्ट कैसे आ जाएगा। शुरू करें। हम आपको आज करवाने जा रहे हैं चैप्टर जो है वो है in E Q U A L I T Y, inequality. Hindi में हम इसको कहते हैं असमानता। अच्छा सुनिएगा एगो बात ध्यान से, आप अपने मुंह से जरा एक बार असमानता बोलिए। असमानता, असमानता बोलने से आपको पता चलेगा कि इसमें समान कुछ भी नहीं रहेगा, सब चेंज रहेगा। तो देखिए ध्यान से सुनिएगा, ये जो इनइक्वालिटी चैप्टर है, ये चैप्टर पांच सिंबल पे शुरू होता है और पांचे सिंबल पे समाप्त हो जाता है। जैसे गाना सुने हैं ना, तू ही मेरी पहली ख्वाहिश तू ही आखिरी है। अच्छा, इंसान हर बार सोचता है कि अब साला दिल किसी से नहीं लगाएंगे, क्योंकि पिछला बार जो हुआ था वो तो यादें रहता है। लेकिन साला दिल ऐसा है कि हर बार सोचिएगा नहीं लगाएंगे, फिर कोई ना कोई पसंद आता है, लग जाता है। नहीं, हाँ कह रहा सही बात है। तो आप सुने होंगे तू ही मेरी पहली ख्वाहिश तू ही आखिरी है, सुने होंगे। तो उसी तरह से अच्छा एक और गाना सुने होंगे कि मेरे प्यार की उम्र हो इतनी सनम कि तेरे नाम पे शुरू और तेरे नाम पे खत्म। उसी तरह से ये इनइक्वालिटी है। इस ससुरा पांच गो सिंबल से शुरू होता है, अब पांचे गो सिंबल पे समाप्त हो जाता है। सिंबल कौन कौन सा है देखिए, एगो ई है, एकरा अंग्रेजी में कहते हैं ग्रेटर देन आ हिंदी में कहते हैं बड़ा। पांच मिनट का कॉन्सेप्ट है, पहले समझ लो, उसके बाद सवाल धड़ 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 बनेगा। आ आज हम तीनों तरह का सवाल ले लिए हैं, छूटेगा कुछ नहीं। अब देखो ई बड़ा है, अंग्रेजी में ग्रेटर देन, आ एगो ई है, एक और अंग्रेजी में नाम है लेस देन आ हिंदी में छोटा। आ एगो ई बराबर है, अंग्रेजी में नाम है एक इक्वल टू आ हिंदी में नाम है बराबर। आ एगो सिंबल ये है, एगो सिंबल ये है, इसका नाम है अंग्रेजी में ग्रेटर देन इक्वल टू आ हिंदी में इसका नाम है बड़ा बराबर। क्या बाबू? बड़ा बराबर। आ एगो ये वाला है, इसका अंग्रेजी में नाम है लेस देन इक्वल टू आ हिंदी में नाम है छोटा बराबर।
छोटा बराबर। ये जो इनइक्वालिटी है इसमें पांच सिंबल से ना कुछ ज्यादा होता है और ना ही पांच सिंबल से कुछ कम होता है। यही पांच गो सिंबल पर इनइक्वालिटी शुरू होता है और यही पांच गो सिंबल पर इनइक्वालिटी समाप्त हो जाता है। लेकिन इस सिंबल के बदले में कुछ और भी सिंबल का इस्तेमाल किया जाता है जो कि हम लोग सवाल में देखेंगे, लेकिन वो सिंबल का मतलब यही होता है, हम वहां पे मतलब आपको समझा देंगे। क्लियर है? अब सुनिए, ये पांच गो सिंबल में से तीन गो इधर, पांच गो सिंबल में से तीन गो इधर और तीन गो इधर मिलकर के रिलेशन बना देता है। जैसे ये है बड़ा, आ ये है, sorry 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 गलत हो गया, यहां नहीं, यहां नहीं, यहां नहीं। पांच गो सिंबल में से तीन गो सिंबल, एगो बड़ा आ एगो बड़ा बराबर आ एगो बराबर, ये तीनों मिलता है और रिलेशन बना देता है। आ इधर पांच गो सिंबल में से एगो छोटा, एगो छोटा बराबर आ बराबर, ये तीनों मिलता है और रिलेशन बना देता है। कहने का मतलब मेरे प्यारे दोस्तों ये है कि बड़ा बड़ा बराबर बराबर में रिलेशन बनेगा और छोटा छोटा बराबर बराबर में रिलेशन बनेगा, लेकिन बड़ा के साथ छोटा या बड़ा बराबर के साथ छोटा बराबर मिलेगा तो रिलेशन नहीं बनेगा। अच्छा, ये बात से आपको क्या फायदा होगा? जैसे हमने कहा ये तीनों सिंबल मिलके रिलेशन बनाएगा और ये तीनों सिंबल मिलके रिलेशन बनाएगा, तो रिलेशन बनाएगा तो कौन सा क्वेश्चन सही होगा, कौन सा क्वेश्चन गलत होगा, हम लोग आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर इस सिंबल के साथ ये सिंबल मिलेगा या इस सिंबल के साथ ये सिंबल मिलेगा और रिलेशन नहीं बनेगा तो सवाल डायरेक्ट वहीं पे गलत हो जाएगा। तो एक बात यहां से समझ में आपको आना चाहिए कि अगर रिलेशन नहीं बनेगा तो सवाल डायरेक्ट गलत हो जाएगा। और सिंबल पूरे चैप्टर में पांचे गो आएगा, कौन कौन सा? बड़ा छोटा बराबर बड़ा बराबर छोटा बराबर। रिलेशन किसमें किसमें बनेगा? बड़ा में, बड़ा बराबर में, बराबर में, छोटा में, छोटा बराबर में, बराबर में। ये दोनों के साथ अगर ये दोनों आएगा तो रिलेशन नहीं बनेगा और सवाल डायरेक्ट क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। इतना समझ में आ गया कि नहीं आया? क्लियर है? अब हम देखिए आपको सवाल पे लेके आते हैं। सवाल नंबर एक यहां पे है। यहां पे जो सिंबल अभी हम पीछे चर्चा किए वो सिंबल नहीं है, तो नहीं है तो हम अभी तुरंत आपको बताए भी थे कि कभी-कभी उस सिंबल से हटकर के कुछ अलग सिंबल होगा, लेकिन वो भी सिंबल का मतलब यही होगा। आप देखिए आपको मतलब समझाते हैं, सुनिएगा ध्यान से। यहां पे कहा कि ए कॉपीराइट बी का अर्थ है ए बी से छोटा है, तो आपको यहां ए बी से मतलब नहीं रखना है, आपको मतलब ये रखना है कि जहां कॉपीराइट होगा उसका मतलब क्या होगा? छोटा होगा।
क्लियर है? इसका नाम है कॉपीराइट। आगे कहा ए हैज बी का अर्थ है ए बी से या तो छोटा है या बराबर है। एकरा मतलब जहां हैज होगा, जहां हैज होगा वो या तो छोटा होगा या बराबर होगा, माने छोटा बराबर होगा। छोटा या बराबर का मतलब छोटा बराबर। कैसे पता करेंगे? जैसे हम आपसे छोटा भी हो सकते हैं और बराबर भी हो सकते हैं, तो खाली बड़ा नहीं ना है, आपसे बड़ा नहीं है, लेकिन छोटा बराबर दोनों में से तो हम कुछ भी हो सकते हैं, तो हम यहां पे रख देंगे छोटा बराबर। अब सुनिए, ए माइनस बी का अर्थ है ए बी से बड़ा है, तो जहां माइनस रहेगा उसका अर्थ क्या रखेंगे? उसका अर्थ रखेंगे बड़ा, माइनस का अर्थ बड़ा है। ए डॉलर बी का अर्थ है ए बी से या तो बड़ा है या बराबर है, तो वहां पे देखिए डॉलर है, और डॉलर का मतलब क्या है? बड़ा या बराबर, यानी बड़ा बराबर। ठीक है, हम डायरेक्ट बता रहे हैं आपको, ऐसे कहानी भी हम सुना सकते हैं, लेकिन कोई जरूरत नहीं है। शॉर्टकट में मारिए, सवाल बनने से मतलब है बनाइए, और कहानी कहिएगा तो हम सुना देंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कहानियों का मतलब वही होगा जो हम मतलब समझा रहे हैं। ध्यान से सुनिएगा। आगे है ए एट द रेट बी का अर्थ है ए बी से न तो छोटा है न ही बड़ा है। अब बताइए छोटा भी नहीं है बड़ा भी नहीं है, तो क्या है? बराबर है। तो वो भी सिंबल का मतलब यही है, खाली आपको समझ में आना चाहिए। अब वो सिंबल का मतलब जो जो है वो वो सिंबल आप यहाँ पे रखिए, सवाल बनाइए, बन जाएगा। बताइए क्या है हैज, तो हैज के जगह पे क्या रखेंगे? छोटा, छोटा बराबर, उसको छोटा बराबर बोलते हैं। फिर क्या है कॉपीराइट, कॉपीराइट का मतलब क्या रखेंगे? छोटा। फिर क्या है कॉपीराइट, फिर क्या रखेंगे? छोटा। तो कथन में तो रख दिए, अब निष्कर्षों में रख दीजिए, कॉपीराइट के जगह छोटा और फिर कॉपीराइट के जगह छोटा। रखने का ये तरीका बता रहे थे, सवाल बनाने का तरीका अभी नहीं बताए हैं। ये बताइए रखने का जो हम तरीका बताएं उसमें कोई डाउट है आपको? क्लियर हो गया? पक्का क्लियर हो गया? तो बनाने का तरीका सीखिए। इनइक्वालिटी में कुछ है ही नहीं है, इनइक्वालिटी बड़ी आसान है। लोग हवा बनाए हैं कि भारी है तो अलग बात है, आप खाली ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा बनेगा कैसे। ये हम आपको जो अभी बता रहे थे ये सिंबल चेंज करने का तरीका बता रहे थे, ठीक है। फिर घट गया, कितना आदमी को नहीं मिला क्वेश्चन है? और मंगाओ पंद्रह दस को, हाँ ठीक है, दस पंद्रह को और मंगा दो, बांट दो। छोड़ो, इधर देखो, ए उधर डिस्टर्ब नहीं करो। सिंबल रखने का तरीका समझ गए, अब बनाने का तरीका सुनिए। बनाने का तरीका कुछ नहीं है, यहां पे कथन है और यहां पे निष्कर्ष है। कभी भी आप निष्कर्ष बनाइए तो एक नजर कथन पे जरूर दौड़ाइएगा, क्योंकि कभी-कभी इनइक्वालिटी में कथन गलत दिया जाता है, आपको पते नहीं चलेगा। आ गलते कथन से आप निष्कर्ष बना दीजिएगा, तब बताइए जो कथने गलत रहेगा ओकर निष्कर्षवा गलते ना बनेगा।
तो एक बार आप निष्कर्ष बनाने से पहले अगर कथन पे दो चार सेकंड का नजर दौड़ा लीजिएगा तो कोई समस्या नहीं है। आप न, आप कथन पे नजर दौड़ा के देखिएगा कि कथन सही है कि गलती। अब कथन सही कब होगा, गलती कब होगा, कॉन्सेप्ट नंबर वन। कथन में जहां जहां कॉमा होगा उस कॉमा के पहले और कॉमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन होगा तो कथन सही होगा, वरना कथन गलत माना जाएगा। क्या बोले हम? कथन गलत है कि कथन सही है ये पता कैसे करेंगे? एक नजर उसको देखेंगे, जो लेटर कॉमा के पहले है वही लेटर अगर कॉमा के बाद है तो कथन सही है, वरना कथन गलत है। तो बताइए कॉमा के पहले क्या है? एस। आ कॉमा के बाद में क्या है? एस। आ कॉमा के पहले क्या है? एल। और कॉमा के बाद में क्या है? एल। तो कॉमा के पहले बाद में बताइए लेटर का रिपीटेशन है कि नहीं है? तो कथन बोलिए सही है कि नहीं है? सही है, पक्का सही है। अब निष्कर्ष सुनिए कैसे बनेगा। निष्कर्ष बनाने के लिए कुछ नहीं करना है, भी से चलना है आ एल तक जाना है। तो मुझे साजन के घर जाना है। कहां से? भी से गाड़ी पकड़ेंगे आ एल पर जाएंगे। बीच में जाएंगे तो देखते जाएंगे स्टेशन कै गो पार हुआ, नैहर आया कि नहीं आया। आ लड़कियों को तो बाबू नैहर का खुशी ऐसा रहता है कि नैहर का रास्ता देख के चेहरा पर खुशी आ जाता है कि इहे रास्ता हमारा गांव में जाई। तुम उनके तरफ कहाँ देख रही हो? <laughs> लड़कियों का, लड़कियों का, शादीशुदा लड़कियों का ये स्थिति है, कसम से बता रहे हैं कि नैहर का अगर रास्ता कहीं से जा रहा है दिख गया तो चेहरे पर हंसी आ जाता है। अब पटना में रहने वाले लड़का का ये स्थिति ऐसा है कि जब ससुरा रूम पार्टनर गांव में जाता है तो जाता तो वो है, आ दिल आपन घबराता है कि काश हम भी चले जाते हैं। है कि नहीं है? यही होता है ना। चलो तो अब क्या करेंगे, भी से एल जाएंगे तो मुझे साजन के घर जाना है। तो जाने में स्टेशन देखते हैं कय गो आया, तो एगो स्टेशन आया छोटा बराबर आ एगो स्टेशन आया छोटा। तो अभी पीछे लिखे थे बड़ा बड़ा बराबर बराबर में रिलेशन बनेगा आ छोटा छोटा बराबर बराबर में रिलेशन बनेगा। तो ऐसा नहीं है कि तीनों रहेगा तभी रिलेशन बनेगा, ये दोनों रहेगा तबो बन जाएगा, आ इहो दोनों रहेगा तबो बन जाएगा, आ इहो दोनों रहेगा तबो बन जाएगा, इहो दोनों रहेगा तो बनेगा, इहो दोनों रहेगा तो बनेगा, इहो दोनों रहेगा तो बनेगा। तो बताइए ये दोनों में बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा, बनेगा। अच्छा एक बात बताइए, घर में तीन गो भाई हैं, तीन गो भाई छोड़िए, घर में आप हैं, आपके पिताजी हैं, आपकी मम्मी जी हैं, किसी बात पे डिसीजन लेना होगा, के लेगा? पिताजी, घर के मालिक वही है, मुखिया वही है। पिताजी कहीं चले गए, आप और आपकी मम्मी है, तब डिसीजन के लेगा? मम्मी। पापा मम्मी दोनों कहीं चले गए, तब डिसीजन के लेगा? आप। सेम टू सेम वही बात आप यहां समझिए, ये बड़ा है तो ये पिताजी है, आ ये बड़ा बराबर है तो ये मम्मी है, क्योंकि पिताजी के बराबर की है, और ये आप हैं। तीनों में जब रिलेशन बनेगा तो सबसे पहले ये क्वेश्चन में आएगा, तभी क्वेश्चन सही होगा, वरना गलत हो जाएगा। अगर ये नहीं रहा, यही दोनों सिंबल रहा, तब ये आएगा, अगर ये भी नहीं रहा तब ये बराबर वाला यानी आप आइएगा। सेम टू सेम नीचे तीनों में रिलेशन बनेगा तो ये पिताजी, ये मम्मी जी और ये हम, तीनों के साथ अगर हम रहेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन में पापा आएंगे। पापा नहीं है तब मम्मी आएगी, अब पापा मम्मी नहीं है तब हम आएंगे। अब बताइए यहां पे के के है, आप हैं कि पापा हैं कि मम्मी हैं? ये पापा और ये मम्मी। अभी दोनों में डिसीजन लेना होगा तो के लेगा? पापा। एकरा मतलब क्वेश्चन में यही सिंबल आना चाहिए। अब ये वाला सिंबल क्वेश्चन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इस सही है, कहानी याद रहेगा। अगर इसके बदला में कोई दूसरा आ जाएगा गलत हो जाएगा। अगर यहां पे, यहां पे अगर ये सिंबल ना रह करके ये सिंबल रहता तो गलत हो जाता, बराबर रहता तो भी गलत हो जाता। तो मिला जुला के आपको एक गो बात याद रखना है कि रिलेशन नहीं बनेगा तो डायरेक्ट गलत, और रिलेशन बनेगा तो जो क्वेश्चन में आना चाहिए वो आएगा तब सही, वरना वो गलत। बोलिए यहां तक क्लियर हुआ? पक्का? तो अब आगे कोनो दिक्कत नहीं होगा, ध्यान से सुनिएगा। अब क्वेश्चन नंबर दो बना रहे हैं। अब एस से कहां तक? जे तक। तो फिर क्या करना है, मुझे साजन के घर जाना है। एस से कहां? जे पर। सिंबल कै गो, एगो कि दूगो है रे बुड़बक? एगो। एक केगो ना सिंबलवा दो बार है। तो बताइए घर में अकेले पप्पे हैं तो डिसीजन के लेंगे वही ना। तो यही सिंबल कहां आना चाहिए क्वेश्चन में, तो आया है कि नहीं आया है? तो इहो सही है। अगर ये ना आकर के कोई और आता तो क्या हो जाता? गलत हो जाता। अब बताइए समझ में आया इनइक्वालिटी? इतने बात आपको जानना था, जान गए? आइए अगले सवाल पर। अगला सवाल हमारा देखिए, यहां पे समझिएगा, ऑप्शन बाद में आएगा, पहले हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे कहा कि ए कॉपीराइट बी का अर्थ है ए बी से क्या है? छोटा। तो बाबू हमारा सोना, जहां कॉपीराइट है वहां छोटा वाला सिंबल को रखिए, का कोनो दिक्कत?
कोनो दिक्कत? तो यहां पे भी छोटा को रख दीजिए, यहां पर भी छोटा को रख दीजिए, यहां पर भी छोटा को रख दीजिए, क्योंकि उस सिंबल का मतलब क्या है? छोटा। आज जल्दी बनाने का उपाय सीखिए। अब यहां पे क्या है? हैज है। तो हैज का मतलब देखिए जल्दी से यहां कहां है, हैज का मतलब क्या है? बड़ा। तो जहां हैज है वहां क्या लिख दीजिएगा? बड़ा लिख दीजिएगा। अब सवाल जल्दी से बन जाएगा, इतने सिंबल से ना मतलब था, बनाइए। लेकिन बनाने से पहले कथन पे एक नजर डालिए, बताइए कथन सही है कि गलती है? कथन सही कि गलती? सही। कैसे पता चला? कहें कि कोमा के पहले कोमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन है। तो हम बाबू क्या करेंगे, भी से चल के एल तक जाएंगे, मुझे साजन के घर जाना है। बीच में सिंबल देखेंगे कै गो, एगो बड़ा आ एगो, बोलो बड़ा छोटा में रिलेशन बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा क्या? तो सवाल डायरेक्ट गलत। अब तो और क्लियर हो गया होगा। जैसे रिलेशन नहीं बना डायरेक्टे गलत, अब बना तो पहले पापा फिर मम्मी फिर हम, याद रहेगा, इतने जानिए। फिर एस से कहां? जे पर, मुझे साजन के घर जाना है। एगो मिला छोटा आ इहो मिला छोटा, यानी घर में अकेले के पप्पा, यहां पर भी वही हैं, सही है। अब एकरा से आसान तो हम आपको नहीं समझा सकते। अभी तक आप बहुत जगह पढ़े भी होंगे, हमको नहीं लगता है कि इतना जल्दी आप अगर सवाल बना दीजिएगा तो एकरो से जल्दी कोई सवाल बना देगा। सिंबल पढ़िए, मतलब रखिए, सट से मिला दीजिए, काम खत्म हो गया, इनइक्वालिटी खत्म, सवाल बन गया, एग्जाम में नंबर आ जाएगा, नौकरी हो जाएगा, नौकरी होगा तो ब्याह हो जाएगा। आंसर केवल दो निष्कर्ष सत्य है। वादा याद है ना कल का? नौकरी के बाद पहले लेना है फोर व्हीलर। अब की दुल्हा के गाड़ी अपन सजेगा, भाड़ा के गाड़ी नहीं सजेगा। ब्याह भले ससुरा एक साल देरी से होगा, अरे जैसे इतना दिन बीता तो इसे एक साल और बीतेगा, कौन आफत टूट जाएगा। किसी तरह से आदमी है ही ना है जी इतना दिन से, एक साल और रुक जाएगा, लेकिन दुल्हा अपने गाड़ी में बन के जाना है। कहो <laughs> अरे अपना गाड़ी में दुल्हा बन के जाएंगे तो अलगे माहौल रहेगा। जो है मने रोक रे, रोक रोक रोक, चल समोसा खा के चले के, अरे मोर उठा के, मोर उतार के रख देना है कार में, समोसा चार गो ठूस के तब जाना है। हमरा तो बियाह में हमरा मालूम था का का होगा। हम अपना ससुरारी के पहले वाला मार्केट में गाड़ी रोकवा दिए। हम पहुंचे बाराती से आधा घंटा लेट। जीजा जी गाड़ी में बैठे थे, बोले है मर्दे गाड़ी कहाँ रोकवा दिला? हम कहनी तहरा के पहुंचवा दी का? तब हम जाए पीछे से, तो कह रहे हैं कि ना ना, तो हम बोले बेचैन कहे बड़ा, बियाह हमार होता बेचैन तू बड़ा। अरे भाई ठहरी है, गाड़ी रोहतास रोकवा दिए। और रोहतास के रोडवे के बगल में एगो बड़ी बढ़िया सा होटल है, वहाँ गए। हम बोले लाओ भैया समोसा।
खाना है, ड्राइवर खाया, जे जे खाया वो खाया, जीजा जी मुंह फुले थे, बोल दिए थे जैब का पहुंचवा दिया, बोले खैब समोसा कि ना खैब, कह रहे हैं ओइजा ना मिली का, हम कहनी खैब कि ओइजे खैब, तो कह रहे हैं कि छेना खाइब, हम बोले छेना ना मिली समोसा खा, <laughs> मुंह ले ले, तो समोसा उनको भी खिलाएं, बाद में छेनो खिलाएं, खा के वहां से आए। तो रास्ता में कह रहे हैं कि ई बताओ आधा घंटा तू देरी कर दिल, ओइजा ना मिली तो कहीं बुढ़बा कहीं का दूल्हा कहीं खाना खाता है, वहाँ बियाह करना है, माड़ो में हमरा बैठना है, आप लोग ना खाइएगा, हम इसलिए पहले अपना ठूस लिए। <laughs> कह रहे हैं बड़ा दिमाग लगाए हैं जी, हम बोले रीजनिंग के टीचर हैं, दिमाग तो लगेबे करेंगे। हम अपना समोसा वमोसा खा लिए थे, हमें मालूम था रात भर भोजन नहीं मिलेगा, बिना खैले ब्याह करना पड़ेगा, तुम लोग भी खा लेना पगला कहीं का, नहीं तो रात भर पंडित मंत्र सुनाएगा आ सात फेरा में ऐसा ऐसा बात बताएगा। हमारा अंतिम फेरा बोला दिमागे घसक गया, शादीशुदा लोगों को पता होगा। अंतिम फेरा में कहता है पंडित, कहता है पत्नी का शर्त है कि मैं अगर आपको बिना बताए कहीं आती हूं, कहीं जाती हूं या कुछ भी खरीद लाती हूं, तो आप मुझे बिना सवाल किए बिना जवाब किए आप मुझे कुछ नहीं कहेंगे, तब मैं आपके बाएं हिस्से में बैठने के लिए तैयार हूं। आ, उसका यह भी शर्त है, लेकिन आप शादी के बाद सातवां सातवां वचन में वर वधू को वचन देता है कि आप शादी के बाद किसी पराई औरत को, हद स्थिति है भैया, माने तू जहां मन करे तहां अबू जय जहां अबू जैबू, आ हम केकरो ना देखें। हम तो अपना पंडित जी को बोल दिए थे, हम अपना पंडित जी को बोले, हम बोले लास्ट में बोले बाबा इस सब मंत्र में संशोधन, हम बोले बाबा इस सब सातों वचन में संशोधन के जरूरत है कि नहीं है? हम कहें कसम से बोले, हम अंतिम में बोले, शुरू में इसलिए नहीं बोले कि पापा वहीं बैठे थे, लास्ट में जब सातों वचन हो गया, ब्याह संपन्न हुआ, जब पापा चले गए तो पीछे जीजा जी बैठे थे, वो दोस्त बैठा था, तो हम बोल दिए, हम बोले बाबा, तो हाँ जजमान बोलूं, भाई दामाद है इज्जत तो करेगा ही। हम बोले बाबा, तो बोले हाँ जजमान बोलूं। हम बोले कि ये जो सात गो वचन आप करवाएं इसमें संशोधन की जरूरत है कि नहीं है? तो बोला बाबू अपने के का बताऊं, संशोधन के जरूरत तो है ये है, लेकिन जे है से चलल आ रहा है। हम बोले महाराज इसको चेंज करिए, बहुत गड़बड़ स्थिति है आप लोग का। हम बोल दिए थे, हम हम चुप रहने वाले हैं। हम बोले भैया हम इस सातवां वचन को नहीं मान रहे, जेकरा मन होगा ओकरा देखेंगे, कोनो टेंशन नहीं। <laughs> चलो आगे बढ़ो। ऐसा ही कह रहे थे, झूठे करे पगला कहीं तुम लोग, लेकिन चला खा के माड़ो में बैठना, समझ लेना, ना तो लड़की सब तू ही नहीं सोचना हमार कनिया नहीं खैले होगी, वो अंदर बैठ के छेना खाती है सब। कोहबर में छेना मंगा लेगी बहन से आ सट सट चाप देगी चार गो, आ तुम्हारा माड़ो में कोनो छेना देगा नहीं, तुम ससुर रात भर टटराएगा भूखे प्यासे। खा लेना पहले ही से समोसा मोसा एकदम चाप लेना, रात भर अपन ब्याह करना, कोनो टेंशन नहीं है। चलो आओ पर आए <laughs> चलो इधर देखो, चले इधर देख, कहा कि पी प्रतिशत क्यू का अर्थ है पी क्यू से बड़ा है, तो जहां प्रतिशत है बाबू वहां पे हम बड़ा वाला सिंबल को रख देंगे। करना कुछ नहीं है, खाली बदल दियो, बदल के बना देना। पी हैज क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो बड़ा है न ही छोटा है। अच्छा बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं है तो क्या होगा? तो हैज के जगह पे हम बराबर डाल देंगे। बोलो हैज के जगह पे क्या रखेंगे? बराबर। अब सुनो, P at the rate Q का अर्थ है पी क्यू से छोटा है, तो जहां एट द रेट है वहां क्या लिखेंगे? छोटा। अब उसके बाद देखो एगो और है, पी कॉपीराइट क्यू का अर्थ है पी क्यू से या तो बड़ा है, सॉरी या तो छोटा है या बराबर है, यानी कॉपीराइट का मतलब क्या है? छोटा बराबर। जल्दी से कथन पे नजर दौड़ाओ और देखो सही है कि गलत है। सही है, तुम टेंशन नहीं लो, गलतो मिलेगा। ये नहीं सोचना सब में तो सही हो रहा है तो सही रहता है, नहीं नहीं गलतो रहता है, आगे मिलेगा। मिलेगा तो चिंता नहीं करना है, गलत को हम सही करवा देंगे, लेकिन पहले तुम देखने जान जाओ सही कि गलत। अच्छा स्टेटमेंट सही है क्यों? क्योंकि कॉमा के पहले और कॉमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन है। यस कि नो? सही है। अब बनाओ, के से जाओ कहां तक? जे तक। तो तुम अब की बार ध्यान से देखो, के से जाना है कहां तक? जे तक। तो तुम के से जे तक जा रहे हो, तो तनी गौर से देखो, इससे पीछे जितना आप सवाल बनाए थे सब में आप आगे के तरफ जा रहे थे। जितना सवाल आप बनाए थे सब में आप कहां जा रहे थे? आगे के तरफ। आ इस सवाल में आप जा रहे हैं प्यारे साथियों पीछे के तरफ। तो ये महतो जी के दलान थोड़ो है कि जिन्ने से मन ओनिए से चल जाइएगा। आगे जाइएगा तो ओकर अलग नियम है, आप पीछे जाइएगा तो अलग नियम है। अब नियम क्या है समझना। अभी आप जा कहाँ रहे हैं? के से कहाँ जा रहे हैं? जे पर। तो के से जे पर जा रहे हैं मतलब आप पीछे जा रहे हैं। बोलो तो सिंबल देखो कौन मिला, बराबर और छोटा बराबर। अच्छा दोनों में रिलेशन बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। क्वेश्चन में कौन आएगा, तुम की मम्मी? मम्मी, यानी क्वेश्चन में ये आना चाहिए, लेकिन ठहरो, अब यहां पे अगर इसको मिला के तुम मार दोगे तो गलत हो जाएगा। काहे? काहे कि डायरेक्शन रिवर्स है, उल्टा है, तो उल्टा डायरेक्शन में सिंबल को चेंज कर देना। अभी मम्मी के जगह पे तुम कर देना मौसी को, आ मौसी के जगह पे कर देना मम्मी को। मतलब बड़ा वाला सिंबल रहेगा तो छोटा वाला करना, पापा रहेंगे तो मौसा, मौसा रहेंगे तो पापा। अब बड़ा बराबर के जगह छोटा बराबर कर देना, मतलब मम्मी रहेगी तो मौसी, आ मौसी रहेगी तो मम्मी। आ अपने आप को तुम चेंज नहीं करना, दोनों जगह तुम ही हो।
<laughs> बुझा कि नहीं बुझा? माने बराबर वाला सिंबल चेंज नहीं होगा। पापा रहेंगे तो मौसा, मौसा रहेंगे तो पापा, माने बड़ा रहेगा तो छोटा, छोटा रहेगा तो बड़ा चेंज होगा, बड़ा बराबर रहेगा तो छोटा बराबर, छोटा बराबर रहेगा तो बड़ा बराबर। क्लियर है? अब बताओ हम यहाँ पे सिंबल चेंज क्यों किए? क्योंकि डायरेक्शन उल्टा है। सीधा डायरेक्शन में सीधा रहेगा आ उल्टा डायरेक्शन में उलट जाएगा। क्लियर है? तो अब बताओ क्वेश्चन में यही ना आएगी मौसी। देखो तो क्वेश्चन में मौसी है तो ये गलत हो गया, मौसी को रहना चाहिए था, अपने ससुर आ गया, गलत हो गया। अब चलो फिर जाओ के से जे, फिर तुम जाओगे कहाँ? के से जे, फिर सिंबलवा वही मिलेगा, फिर डायरेक्शनवा वही मिलेगा, तो फिर बदल के वही होगा। अब फिर यहां पे वही आना चाहिए। आई क्या मौसी? ये मौसी है, ई है, करे हो, ये छोटा बराबर है, यहां पे छोटा ही मौसा है। तो आना चाहिए था, सॉरी आना चाहिए था बड़ा बराबर को, आया है बड़ा, तो इहो गलती है। तो मार दो आंसर, न तो एक न ही दो। रुक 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 रुक, अब ये तुम आंसर मारोगे तो भी गलती है। जैसे बारीकी को समझो, दोनों गलती हुआ, तुम आंसर मारोगे डी तो ये हो जाएगा गलती, क्योंकि इसका आंसर होगा सी। सी काहे होगा आ डी काहे नहीं होगा? रुक रहे लिखना बाद में। सी काहे होगा आ डी काहे नहीं होगा, आ डी काहे होगा सी काहे नहीं होगा। समझो, देखो जैसे यहां पे दोनों कंक्लूजन गलत है तो दोनों गलत होने पर ही आंसर होता है, और यहां दोनों गलत है तो दोनों गलत होने पर यह भी आंसर होता है। लेकिन ये कब होता है, ये कब होता है जानना पड़ेगा, नहीं तो होगा ये आ मारोगे ये तो गलती, होगा ये मारोगे ये तो गलती। देखो इस ऑप्शन को कहते हैं आइदर और का ऑप्शन, आ इस ऑप्शन को कहते हैं नाइदर नॉर का ऑप्शन। आइदर और कैसे समझोगे? बोलो आइदर और, अब बोलो नाइदर नॉर। नाइदर में नो बोल रहे हो, नाइदर माने नो, तो जकरा में न तो न तो रहेगा उसको कहेंगे नाइदर नाइदर, न तो न तो, नाइदर नाइदर, न तो न तो माने नाइदर नॉर, आ या तो या तो आइदर और। जहां रहेगा या तो या तो वो कहलाएगा आइदर और, आ जहां रहेगा ना तो ना तो वो कहलाएगा नाइदर नॉर। क्लियर है? अब सुनो, आइदर और है कि नाइदर नॉर है इस समझेंगे कैसे, तो ध्यान देना, लिख लो, नोट करके सब लोग लिख लो, नोट करके सब लोग लिख लो। लिखो, जब दोनों कंक्लूजन गलत हो, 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 दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम हो, जब दोनों कंक्लूजन गलत हो, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम हो, जब दोनों कंक्लूजन गलत हो, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम हो, और दोनों कंक्लूजन में से दोनों, सॉरी एक मिनट एक मिनट, क्या लिखे, जब दोनों कंक्लूजन गलत हो, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम हो, और दोनों कंक्लूजन के बीच के चिन्ह में से, दोनों कंक्लूजन के बीच के चिन्ह में से, दोनों कंक्लूजन के बीच के चिन्ह में से, दोनों कंक्लूजन के बीच के चिन्ह में से कोई एक चिन्ह, कोई एक चिन्ह, कोई एक चिन्ह बराबर वाले जगह का हो, कोई एक चिन्ह बराबर वाले जगह का हो, कोई एक चिन्ह बराबर वाले जगह का हो, तो हम उसे आइदर और में रखेंगे। लिख लिए, दोनों के बीच के चिन्ह में से कोई एक चिन्ह बराबर वाले जगह का हो तो हम उसे आइदर और में रखेंगे। हो गया। अब समझो, हमने कहा दोनों कंक्लूजन गलत होना चाहिए, ठीक है। तो देखो यहां पे दोनों कंक्लूजन गलत है कि नहीं है, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए। माने यहां पे के और जे है और यहां भी के और जे है, तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम है। तो दोनों कंक्लूजन गलत होना चाहिए तो है, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए तो है, आ दोनों के बीच के सिंबल में से कोनो एगो सिंबल बराबर वाले जगह का होना चाहिए। तो बताइए के जे के बीच में बराबर है कि नहीं है? तो तीनों जो बात लिखवाए हैं इस सवाल में तो आइए रहा है, एकरा मतलब कि आंसर जाएगा आइदर और में। आ तीनों में से अगर कुछ मैच नहीं करता तो आंसर जाता नाइदर नॉर में। बोलो आइदर और का कंडीशन क्लियर हुआ, याद रहेगा कैसे? बोलो दोनों कंक्लूजन क्या होना चाहिए, गलत, दोनों का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम, और दोनों के बीच के चिन्ह में से कोनो एगो चिन्ह बराबर वाले जगह का रहेगा तो हम भेजेंगे आइदर और में, और नहीं रहेगा तीनों में से कुछ मैच नहीं करेगा तो भेजेंगे कहा, नाइदर नॉर में। तो आइदर और का कॉन्सेप्ट क्लियर, बहुत कुछ नहीं है। अब एगो चीज बचा सिंबल चेंज करने वाला आ स्टेटमेंट सही करने वाला, वो आ जाएगा, बस क्लियर हो जाएगा। आइए अब बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे कहा A has B, sorry A has B का अर्थ है ए बी से अधिक नहीं है। अब देखिए यहां पे भाषा थोड़ा सा क्वेश्चन का चेंज हो गया। इससे पहले वाला क्वेश्चन में हम बड़ा नहीं है, बराबर नहीं है, छोटा नहीं है, छोटा बराबर नहीं है, ये देख रहे थे। यहां पे कह रहा है कि ए हैज बी का अर्थ है ए बी से अधिक नहीं है। अब तुम सोचो अधिक नहीं है तो क्या होगा, कम होगा या बराबर होगा। तो कम बराबर को हम छोटा बराबर बोल सकते हैं क्या?
एकरा मतलब वही तो चीज है, भाषा बदला है। कहा कि अधिक नहीं है, एकरा मतलब बड़ा नहीं है, तो क्या है? छोटा बराबर। तो जहां जहां हैज है वहां वहां हम सिंबल लिख देंगे क्या? छोटा बराबर। जहां जहां हैज है वहां वहां सिंबल लिख देंगे क्या? छोटा बराबर। क्लियर है? अब सुनो, ए डॉलर बी का अर्थ है ए बी से न तो कम है और न ही बराबर है। अच्छा, कम भी नहीं है बराबर भी नहीं है, तो क्या है? ज्यादा है। ज्यादा मतलब बड़ा है। तो एकरा मतलब ये हुआ कि जहां डॉलर है वहां पे हम किसको रख सकते हैं? बड़ा को रख सकते हैं, लेकिन डॉलर कहीं है ये नहीं है, छोड़ दो। आगे कहा ए प्रतिशत बी का अर्थ है ए बी से न तो कम है और न ही अधिक है। कम भी नहीं है अधिक भी नहीं है, तो है क्या? बराबर। एकरा मतलब जहां प्रतिशत है वहां पे हम बराबर वाला सिंबल को रखेंगे। बोलो बुझा रहा है? अब चलो आगे। आगे कहा ए स्टार बी का अर्थ है ए बी से न तो अधिक है और न ही बराबर है। अधिको नहीं है बराबर नहीं है तो क्या है? कम है। कम माने छोटा, तो जहां स्टार है बाबू वहां पे क्या लिखेंगे? छोटा। आ, अब देखिए यहाँ पे एट द रेट है लास्ट में। अब यहाँ कहा ए एट द रेट बी का अर्थ है ए बी से कम नहीं है, तो कम नहीं है तो क्या है? ज्यादा है या बराबर है, यानी बड़ा बराबर है। तो जहां पे एट द रेट है वहां पे हम क्या लिख देंगे? बड़ा बराबर। अब बताइए सवाल बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? तो जल्दी से नजर दौड़ाइए और बोलिए, देखिए कथन सही है कि नहीं है? कथन सही है। क्यों सही है? बोलो बोलो बोलो। क्योंकि कॉमा के पहले कॉमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन है। यस कि नो? अब सुनो, सी से कहां जाओगे? ए पर। तो मुझे साजन के घर जाना है। सीधा रास्ता कि उल्टा रास्ता? उल्टा में बदलेगा कि नहीं बदलेगा? बदलेगा। सिंबल कौन कौन सा आया? बराबर और छोटा बराबर। बोलो दोनों में रिलेशन बनेगा कि नहीं बनेगा? अच्छा क्वेश्चन में कौन आएगी? तुम की मम्मी? मम्मी छोटा बराबर, लेकिन सिंबल बदलेगा ना, तो छोटा बराबर बदल के क्या हो जाएगा? बड़ा बराबर। देखो तो यहां बड़ा बराबर है, है कि नहीं है? है ना? बोलो तो पहल का सही हो जाएगा, सिंबल बदल गया। अब देखो ए से डी जाओ, अब की बाबू तुम ए से चलो आ कहां पहुंच जाओ? डी पर पहुंच जाओ। तो सिंबल देखो मिला कौन सा? छोटा बराबर, फिर कौन सा मिला? बराबर, और फिर कौन सा मिला? छोटा। बोलो रिलेशन बनेगा? क्वेश्चन में तीनों में से कौन आएगा? यही ना, ये आया है क्या यहां? तो क्या होगा? तो ये हो गया गलत। तो आंसर मारोगे यदि केवल निष्कर्ष एक सत्य है। तुम बाबू इस तरह से बना करके आ जाओगे तो केकरो हिम्मत नहीं है जे गलती काट देगा, आज जे गलती काटेगा ओकरा हमहू पटक के काट देंगे, इतना हिम्मत नहीं है केकरो। तुम खाली सही बना के आ जाना। बोलो क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ो। अब समझो आगे ये सवाल देखो, ये सवाल देखो क्या कह रहा है। देखो कहा यहाँ पे कि x at the rate y का अर्थ है एक्स वाई से बड़ा नहीं है। बोलो बड़ा नहीं है तो क्या होगा? छोटा बराबर। मतलब जहाँ एट द रेट होगा वहाँ हम लोगों को क्या रखना है? छोटा बराबर। तो बताओ तो कहीं एट द रेट है क्या? कथन में कहीं एट द रेट है क्या? निष्कर्ष में कहीं एट द रेट है क्या? नहीं है, गोली मारो। आगे कह रहा है ए हैज वाई का, एक्स हैज वाई का अर्थ है एक्स वाई से न तो छोटा है न ही बराबर है। तो हैज का मतलब छोटा भी नहीं है बराबर भी नहीं है, तो क्या है? बड़ा। तो जहाँ पे हैज है वहाँ पे हम बड़ा लिख देंगे, जहाँ हैज है वहाँ हम बड़ा लिख देंगे। अब तो हैज कहीं नहीं है, चलो रहने दो। आगे कहा एक्स कॉपीराइट वाई का अर्थ है एक्स वाई से छोटा नहीं है। अच्छा एक्स वाई से छोटा नहीं है तो क्या होगा? बड़ा बराबर। छोटा नहीं है तो बड़ा बराबर।
ये क्या कर रहे हो सेनापति?
आपकी जमा की हुई राशि की हिफाजत जहां पना कोई लूट न ले।
वाई का अर्थ एक्स वाई से न तो बड़ा है न ही बराबर है। अब देखो कहा कि न ही बड़ा है और न ही बराबर है तो क्या है? छोटा। एकरा मतलब डॉलर के जगह पे छोटा रखेगा। सिंबल चेंज हुआ, अब बना लो। अच्छा बताओ तो स्टेटमेंट सही है कि नहीं है? स्टेटमेंट गलत है। कैसे बुझाया? कॉमा के पहले कॉमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन नहीं है। तो बाबू हमार तुम एक काम करो, इस गलत स्टेटमेंट के आधार पर निष्कर्ष बनाओगे तो गलत बनेगा। अब उपाय तो एक को है कि या तो इसको छोड़ दीजिए ना तो गलत बनाइए, यही ना उपाय है। लेकिन नहीं, अगर हम चाहें तो गलत स्टेटमेंट को सही कर सकते हैं। कैसे होगा समझिएगा। गलत स्टेटमेंट को सही करने के लिए हम क्या करेंगे, लेटर का रिपीटेशन करवा देंगे। कैसे सुनो, जैसे गलत स्टेटमेंट है पता चल गया, और सही करने के लिए हमको पता है कि कॉमा के पहले कॉमा के बाद में लेटर का रिपीटेशन होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, अल्फाबेट को बदल देंगे, लेटर का रिपीटेशन करा देंगे। लेकिन ध्यान रखना है, जब अल्फाबेट बदलिएगा तो सिंबल भी बदलेगा। बड़ा रहेगा तो छोटा आएगा, छोटा रहेगा तो बड़ा आएगा, बड़ा बराबर रहेगा तो छोटा बराबर आएगा, छोटा बराबर रहेगा तो बड़ा बराबर आएगा, बराबर चेंज नहीं होता है। अब देखो यहां पे जी टी है तो हम इसको जैसे का तैसे रहने देते हैं, जी लेस देन टी, आ कोमा यहां लगा देते हैं। अब इस टी के बगल में टी को लाते हैं तो टी को इधर कर देंगे आ एन को उधर कर देंगे। बोलो बुझाया? हम टी को इधर किए आ एन को उधर किए, अल्फाबेट को क्या किए? चेंज। तो बीच का दिया गया सिंबल भी चेंज हो जाएगा, लेकिन बराबर चेंज होता है क्या? तो यहां पे बराबर जैसे का तैसे आ जाएगा। फिर यहां कॉमा लगाएंगे। अब टी के बगल में टी हुआ तो एन ओ के बगल में एन होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, एन को इधर कर देंगे आ ओ को उधर कर देंगे, एन को इधर ओ को उधर। अब यहां पे क्या है, बड़ा बराबर, तो बड़ा बराबर के जगह पे बदल जाएगा ना, क्या आ जाएगा, छोटा बराबर। अब ये स्टेटमेंट गलत था, इसको काटिए, ये स्टेटमेंट सही हो गया, बना दीजिए। बोलिए समझ में आया? समझ में आया जी? सिंबल अरेंज किए जो स्टेटमेंट को अरेंज करने के लिए अगर हम अल्फाबेट को चेंज करेंगे तो सिंबल भी बदल जाएगा। बड़ा रहेगा तो छोटा कर देंगे, छोटा रहेगा तो बड़ा कर देंगे, बड़ा बराबर रहेगा तो छोटा बराबर कर देंगे, छोटा बराबर रहेगा तो बड़ा बराबर कर देंगे। बराबर को चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। अब प्यारे दोस्तों हम बनाएंगे टी से ओ तक जाएंगे, तो हम क्या करेंगे, टी से ओ तक जाएंगे। तो टी से ओ तक जाएंगे तो बीच में देखेंगे सिंबल कै गो है, कै गो? अरे टी से ओ जाएंगे, बोलो सिंबल कै गो? दो गो। कौन कौन? बराबर और छोटा बराबर। बोलो रिलेशन बनेगा कि ना? बोलो बनेगा कि ना? तो क्वेश्चन में कौन आएगा, बराबर कि छोटा बराबर? छोटा बराबर। यहां पे कौन आया? तो आना चाहिए छोटा बराबर को, आ रहा है बराबर, तो ये गलत ना हो जाएगा। अब चलो ओ से कहां जाओगे, जी पर। तो ओ से चल के जी पर जाइएगा तो बोलिए सिंबल कै गो, एगो छोटा बराबर, एगो बराबर, एगो छोटा। बोलिए तीनों में रिलेशन बनेगा कि नहीं बनेगा? क्वेश्चन में कौन आएगा, छोटा, लेकिन डायरेक्शनवा उल्टा है, तो छोटका को चेंज करके क्या करेंगे, बड़का। अब क्वेश्चनवा में कौन आएगा, बड़का। देखो तो ये आया है, आया है तो सही है, आंसर मार दो, केवल निष्कर्ष दो सही है। इस सवाल में गलत होने का संभावना विद्यार्थी का ज्यादा रहता है, क्योंकि इसमें दो गो झोल है। झोल नंबर वन की स्टेटमेंट गलत है और दूसरा झोल की डायरेक्शन रिवर्स है। लेकिन आप इत्मीनान से पढ़िए, इत्मीनान से बना के आइएगा, कहीं गलती नहीं होगा। क्लियर है? जितना सवाल पिछला बार बनाए थे उतने सवाल अब क्यों बनाना है, बेसी नहीं बनाना है। पहला बार जो गलती हुआ था इस बार उसको सुधार लेना है, रिजल्ट हो जाएगा, फाइनल है। नेक्स्ट छह नंबर। अब चलो ये बताओ, यहां पे कहा P at the rate Q का अर्थ है पी क्यू से न तो छोटा है न ही बराबर है। छोटा भी नहीं है बराबर भी नहीं तो क्या होगा, बड़ा। तो जहां पे एट द रेट है वहां पे तुम बड़ा रख दो, लेकिन इसमें एट द रेट है ये नहीं है। अब देखो आगे कहा, आगे कहा पी हैज क्यू का अर्थ है पी क्यू से बड़ा नहीं है, तो बड़ा नहीं तो क्या है, बोलो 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 बोलो, छोटा बराबर। तो जहां पे भैया हैज है वहां पे रख दो छोटा बराबर, जहां पे हैज है वहां रख दो छोटा बराबर, रखा गया। अब पढ़ो आगे, कहा कि पी डॉलर क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो छोटा है आ न ही, नहीं नहीं नहीं, पी डॉलर क्यू का अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है, तो छोटा नहीं तो क्या है, बड़ा बराबर। तो जहां डॉलर है वहां पे तुम बड़ा बराबर रख दो। बोलो कोई दिक्कत? यहां बड़ा बराबर रख दो। अब देखो आगे पढ़ो, अब आगे पढ़ो, कहा कि पी प्रतिशत क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो बड़ा है न ही छोटा है। अच्छा बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं, तो क्या है, बराबर है। तो जहां प्रतिशत है बाबू वहां पे किसको रख दीजिएगा, बराबर को। जहां प्रतिशत है वहां किसको रख दीजिएगा, बराबर को। अब पी एंड क्यू का अर्थ है पी क्यू से न तो बड़ा है न ही बराबर है, बड़ा भी नहीं है बराबर भी नहीं, तो क्या है, छोटा। एकरा मतलब जहां एंड है वहां पे क्या रख दीजिएगा, छोटा। हो गया। अब बताइए कथन सही है कि गलती? यहां भी कथन गलत है, तो गलत कथन को सुधारेंगे ना कि गलत में बना देंगे? सुधारेंगे। कैसे सुधरेगा देखो, हम इधर सुधार रहे हैं, डी आर लेस देन टी जैसे है वैसे रखते हैं, इसको जैसे है वैसे रख दिए। अब लगा दिए यहां पे कोमा, लग गया। अब उस टी को लाते हैं इधर, बोलो, आर को ले जाते हैं उधर, बोलो। लेकिन यहां पे छोटा बराबर है, तो जब लेटर चेंज हुआ तो सिंबल भी चेंज हो जाएगा, तो यहां क्या हो जाएगा, बड़ा बराबर। फिर लगाएंगे कोमा। अब इसको तो जैसे का तैसे उतार देंगे तो काम चल जाएगा। तो ये हमारा सही वाला स्टेटमेंट है। अब हम इससे बनाएंगे, तो एम से चल के टी पर जाएंगे। तो जब हम एम से चल के टी पर जाएंगे तो बीच में सिंबल आएगा एगो कि दूगो, एगो, कौन सा, बड़ा बराबर। लेकिन ये उल्टेगा ना, क्या होगा, छोटा बराबर। काहे उल्टेगा, डायरेक्शन रिवर्स है, बोलो, तो छोटा बराबर। अब बताइए तो यहां छोटा बराबर है क्या, तो ये तो गलत ना हो जाएगा, बोलो। अरे अब वो डाउट है, अब तो डाउट नहीं हो रहा होगा। अब चलो एम से टी जाओ, एम से टी जाओ, फिर वही सिंबल, फिर वही वाला उलट के आएगा। ये वाला यहां पे है क्या, ये भी गलती। अब रुको, अब जल्दी बताओ आइदर और है कि नाइदर नॉर है? आइदर और, पक्का? हम चेक कर लेते हैं। दोनों कंक्लूजन गलत, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम, बीच के सिंबल में से एगो बराबर वाला जगह का, एकरा मतलब ही आइदर और है। एकरा मतलब अब आपका डाउट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया कि अभी भी डाउट है? अच्छा ये टी शर्ट बताओ मेरा कैसा लग रहा है?
ई, ई आज गिफ्ट मिला है, यही मुंह का बना रहा है, वो दिया था। देखो वो इसने पहना है जैसा हम पहने हैं। उसका एक दिन टी शर्टवा देख, खड़ा हो जाओ तो देखेगा सब, मिला लो, सेम सेम है ना। हाँ, इसके लिए ताली बजाओ एक बार, यही हमरा दिया। तुम लोग भी ऐसे ही देना, हम ताली बजवाएंगे क्लास में। <laughs> इसका टी शर्ट हमको बड़ा बढ़िया लगा, तो हम एक दिन बोल दिए कि तुम्हारा टी शर्ट बड़ा बढ़िया लग रहा है। बोला सर चाहिए? हम बोले सेम कलर मंगा देगा तो ले लेंगे, लेकिन पैसा लेगा तब। अभी पैसा हमरा से नहीं लिया है अभी तक, पैसा ले लेना। <laughs> ऐसे नहीं, अभी पिछला क्लास में बोले तो ये टी शर्ट आज मंगवाया है, लेकिन ये टी शर्ट हमारा से ज़्यादा ओकरा में बढ़िया लग रहा है। <laughs> कहें कि हमारा ससुरा पेट निकलल है। <laughs> हमरा में जो कमी है हम बता देते हैं, हमारा से ईमानदार आदमी आपको नहीं मिलेगा। हाँ जी, क्या बोले? हाँ, अगर इसमें बराबर नहीं रहा, छोटा रह गया, तो आंसर डी हो जाएगा, नाइदर नोर में चल जाएगा। क्लियर? अच्छा, अगर यहाँ पे तुम यहाँ बड़ा कर देगा, बड़ा वाला सिंबल, तो वो चल जाएगा डी में। हाँ, तब वो डी में जाएगा। बराबर यहाँ पे चाहिए, यहाँ पे बराबर रहेगा ना तभी आइदर और में जाएगा, ना तो नाइदर हो जाएगा। जो आए यहाँ पे छोटा बराबर, छोटा बराबर, तब हो जाएगा आइदर और में, क्योंकि छोटा आ रहा है ना बराबर में, छोटा तो आ रहा है बराबर में, जाएगा। अच्छा, तो यहां पे बाबू मेरे प्यारे बराबर रहना चाहिए, इसलिए लिखवाए हैं दोनों कंक्लूजन गलती, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम, और रहना चाहिए एगो बराबर, तब जाएगा आइदर और में, नहीं तो नाइदर और में। क्लियर है? चलिए आगे आइए। अब देखिए ये जो सवाल में आप देख रहे हैं, इस सवाल में एगो समस्या खत्म हो गया। कौन सा? वो, वो सिंबल का मतलब समझ के रखने वाला। अब वो टाइम बचेगा, इसको अब डायरेक्ट बना दीजिएगा। देखिए कैसे बनेगा डायरेक्ट, देखिएगा यहां पे दिया है कथन और यहां दिया है निष्कर्ष, तो झमेला एगो जो था वो खत्म हो गया, अब अरेंज नहीं करना पड़ेगा। अब आप डायरेक्ट देखिए कि कथन सही है कि गलती है। गलत है, अब, अब खुशी में गलते कथन पे बना दीजिएगा तो गलते ना हो जाएगा। गलत है कथन, <laughs> कथन गलत है तो उसको सही करिए। सही कैसे करिएगा सुनिए। अच्छा यहां तक तो ठीक है, एक काम करते हैं, ये जो n less than equal to r comma r less than m, ये जैसे है इसको जैसे का तैसे रहने देते हैं, कोई छेड़छाड़ नहीं करते हैं। आ इसको उठाते हैं आ यहां ला देते हैं, कहां? यहां। लेकिन जैसे का तैसे लाएंगे तो गलती हो जाएगा। ये एम को इधर पलटते हैं आ जे को उधर पलटते हैं, आ ये जो बड़ा है ना इसको छोटा कर देते हैं। तो बोलो तो सही हुआ? सही हुआ। अब डायरेक्ट बना दो, एन से कहां जाओगे? जे पर। तो एन से चल के जे पर चले जाइए, चले गए। सिंबल देखिए कौन कौन सा, छोटा बराबर आ छोटा, यही ना दूगो सिंबल आया जी।
यही ना दुगो आया। अब बताओ ये दोनों जो सिंबल आया इसमें क्वेश्चन में छोटा आएगा कि छोटा बराबर? छोटा। आ क्वेश्चन में है कौन सा? तो ये तो सही हो गया। तो इस सवाल उससे भी जल्दी बना, ऑप्शन अरेंज करने का झमेला खत्म हो गया। बोलो जी क्लियर है? अब चलो दो नंबर, एन से कहां जाओगे? एम पर। बीच में सिंबल कै गो आया? दू गो। क्वेश्चन में कौन आएगा? छोटा। यहां पे देखो कौन आया? छोटा। इहो सही है। बोलो है कि नहीं है? तो यहां पे आंसर मारेंगे यदि दोनों सत्य है। तो पिछला टाइप में कोई डाउट नहीं है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है कि है नहीं है। आगे एगो और टाइप है, उसको भी समझ लेना, तीनों में से कुछ पूछेगा। बोलो जल्दी से, कथन सही है कि गलती? कथन सही है? सबको समझ में आ रहा है ना? तुमको समझ में आ रहा है? अच्छा ये बताओ, खड़ा हो जाओ, हमरा ये कथन गलत लग रहा है, तुमको क्या लग रहा है? सही है। अच्छा हमरा लग रहा है गलत, गलत, ये कह रही है सही है। ये बताओ सही काहे है? अरे तुम्हारा दिमाग में कुछ कहता होगा ना कि इसीलिए सही है, तब काहे सही है? अल्फाबेट के कारण। तुम बताओ तो। हाँ देखो सुनो इसका क्या कही, इसका कहना है ये करे अल्फाबेट का, हालांकि भावना हम इसका समझ गए कि क्या कहना चाहती है, रीजन वही है, सही है, लेकिन ये असली जवाब दी। बोली अल्फा, तुम बोली अल्फाबेट के कारण, ये बोली कॉमा के पहले कॉमा के बाद में सेम लेटर है, इसीलिए सही है। यही दिमाग में रखना है कि कॉमा के पहले कॉमा के बाद में लेटर का आ नहीं है तो गलत है। क्लियर है? तो ये स्टेटमेंट सही है। अब क्या करो, एफ से टी जाओ, तो तुम चलो एफ से टी, तो देखो बीच में नैहर ससुरा कै गो आया, तो एगो ई आ एगो ई आ एगो ई, ले लोटा, रिलेशन बनेगा, तो ई हो गया गलती। अब चलो एन से टी, तो एन से टी जाओगे तो एगो बराबर आ एगो बड़ा बनेगा। क्वेश्चन में कौन आएगा? बड़ा है हो, तो दूसरा सही है। ए पांच सेकंड लगेगा मर्द इनइक्वालिटी बनाने में, जेकरा भारी लगता होगा ओकरा लगता होगा, आपको खाली मिला लेना है। सीख गए होंगे तो पांच सेकंड काफी नहीं है कि बेसी लगेगा? सीख गए होंगे तो पांच सेकंड काफी है, छह सेकंड काफी है। चलिए बोलिए जल्दी, स्टेटमेंट सही कि गलती? सही कि गलत? गलत। सही कर लेंगे। एम को इधर कर दीजिए आ सी को इधर कर दीजिए, अब बड़ा बराबर के जगह छोटा बराबर कर दीजिए। बोलो बोलो। अब देखो बाबू, बी से तुम कहां चल जाओ? के पर। अब की बार तो सिंबल एक के गो आया, कौन सा? छोटा बराबर। तो क्वेश्चनों में यह ना आएगा, क्वेश्चनवा में आया तो ये गलत हो गया। अच्छा ये बुझाया, इस सिंगल सिंगल सिंबल वाला क्वेश्चन है, बुझाया? सिंगल सिंबल में बी से के जाएँगे, एक ही गो सिंबल आएगा, तो वही क्वेश्चनों में रहना चाहिए ना, तो वो तो नहीं है, गलत हो गया। अब चलो के से सी, तो अब जाओ भैया के से सी, तो सिंबल आया बड़ा और बड़ा बराबर, बोलो रिलेशन बनेगा पक्का? क्वेश्चन में कौन आएगा, बड़ा कि बड़ा बराबर? बड़ा। यहां बड़ा है कि नहीं है? दूसरा सही है। बोलो कोई दिक्कत? बड़ा तुम लोग मुस्कुरा रहा है, मजा आ रहा है नहीं? हाँ बढ़िया। अच्छा बड़ा जब जैसे देखो होता क्या है, जब दिल कई जगह टूटे हों, दिल कई जगह टूटे हों, और कहीं एक जगह से बेहतरीन सपोर्ट मिल गया, सहारा मिल गया, इंसान बड़ी खुश होता है। कहा कि चलो इस धरती पे साला कोई तो है जो हमको समझ सका। इसी तरह से आप कई जगह पे पढ़ते हैं, कहीं तोरा बाद जौन हमरा पास आएगा, तोरा नौकरी के बाद जो हमरा पास तोरा देख के आएगा, ओकरा से तो एगो से हम पच्चीस सौ टका लेंगे। <laughs> आ नयका बच्चा तो सब हमरे पास आ रहा है फाउंडेशन में, तो एगो नयका बच्चा पच्चीस सौ खाली हमरा रीजनिंग में देगा। आ औरो विषय के वैरायटी रखे हैं, जैसे आलू ले लिया एक सौ दस रुपया के अढ़ाई किलो, तो आलू के संगे मरीचो चाहिए, आ गोभियो चाहिए, प्याजो चाहिए, वो सब न लेना पड़ेगा, आए धनिया चाहिए, <laughs> तो सब हम वैरायटी रखे हुए हैं। अदरक चाहिए, अपने पास हिंदियों के टीचर है, वो अदरक हैं, कभी कभी मुर्गा में मछली में उनका अदरक जाएगा कोनो कोनो वैकेंसी में। आए <laughs> बकरा खा रहा है ससुरा, कह रहा है बकरा। नेक्स्ट पे आ जाओ, पढ़ो मन लगा के पढ़ो, तुम पैसा नहीं देगा कोई दिक्कत नहीं, तुम्हारा अगला जनरेशन हमारा पैसा देगा। <laughs> काहे घबरा रहा है? बताओ स्टेटमेंट सही है कि गलती? स्टेटमेंट सही कि गलती? सही है। अब बनाओ, भी से एफ जाओ, तो तुम जब भी से एफ जाओगे, हई काम पहले देख लेना कि उल्टा जा रहे हैं, नहीं तुरंत गलती होगा। उल्टा जैसे गया दिमाग में लगाना कि आने दो बेटा, उलटना पड़ेगा उसको, ना तो फिर गड़बड़ाएगा। तो भी से जब तुम एफ जाओगे तो सिंबल मिलेगा एगो बड़ा आ एगो छोटा, घंटा उलटना पड़ेगा, रिलेशन ही नहीं बना, तो पहल का हो गया गलती। क्या? अब देखो डब्लू से डी, तो डब्लू से जाओ कहां पर? डी पर, तो सिंबल आया बड़ा बराबर बड़ा बराबर, बना रिलेशन। बोलो क्वेश्चन में कौन आएगा? बड़ा। ए लड़की खड़ा हो जाओ, रुक रहे, खड़ा, स्टैंड अप। हाँ अंग्रेजी मीडियम से पढ़ी है क्या? <laughs> खड़ा हो जाओ, करे खड़ा हो जाओ, बुझिए नहीं रहे। ये बताओ कि ये तीनों सिंबल में रिलेशन बन गया, क्वेश्चन में यही आएगा। ये बताओ इसी को ला दें कि क्वेश्चन का जो सिंबल है बदलना पड़ेगा?
नहीं समझी। जैसे ये तीनों में, जैसे डब्लू से हम डी पे गए, सुनना रे बाबू जरा डाउट होगा, ये डाउट क्लियर करेगी। डब्लू से हम डी पे गए, सिंबल आया तीन गो, एगो बड़ा, एगो बराबर, एगो बड़ा बराबर आया, तीनों में रिलेशन बनेगा, बन गया। क्वेश्चन में यही सिंबल आएगा कि इसका अपोजिट उलटना पड़ेगा, यही आएगा, उल्टेंगे नहीं। अच्छा ए रुक रे, काहे नहीं उल्टेंगे, हमारा तो मन कर रहा है कि उलट दीजिए। ए रुक रे ठहर, बोलेगा पटपट, हाँ बोलो ना, ये बात तो नहीं है। हम पूछें ये सिंबल उल्टेगा कि नहीं उल्टेगा, आपने कहा नहीं उल्टेगा, क्यों नहीं उल्टेगा ये बता दीजिए, हम भूल गए, वो लॉजिक नहीं है। सोचिए फिर से, आप भुला गई हैं। हम चाहते हैं एग्जाम तक याद रहे, आप अभी ये भुला गई। क्यों ये सिंबल क्यों नहीं उल्टेगा? हाँ ये बोलना था, बैठ जाइए। आ, आ सब याद रखना, सीधा जाएंगे तो नहीं उल्टेगा, गलती तो यही होता है ना, सही बता रहे हैं, गलती तो यही होता है। जैसे जाएंगे उल्टा, भुला जाएंगे कि उलटना भी है। तो याद रखना, सीधा जाएंगे, तनी पानी लाओ एकरा में, सीधा जाएंगे, ए रोज तुम लोग शायरी भेज दो। सीधा जाएंगे तो नहीं उल्टेगा, उल्टा जाएंगे उलटना है, इतने तो लॉजिक है। और symbol change, sorry alphabet change करेंगे तब उल्टेगा, दो ये ना बात समझना है, बाकी जैसे बनता है वैसे बनेगा। अब आगे आ जाओ, यहां देखो, तुम लोग शायरी आता है तो बड़ी बेचैन आ जाता है, हो जाता है, क्वेश्चन आता है तो इतना बेचैन क्या नहीं होता है? सर जल्दी बताइए ना। ससुरा जौन एग्जाम में आता है ओकरा लिए बेचैन नहीं है, आ जौन एग्जाम में ससुरा नहीं आएगा ओकरा लिए बेचैन है। ये ज्यादा समझ में आता है। बाप, ये तो मुकेश सर लिख के दिए हैं भाई, देख लो, मुकेश सर शायरी लिखे हैं, मोहब्बत रही, हमारा यहाँ सब टीचर दिलदार है। लिखे हैं कि मोहब्बत रही चार दिन जिंदगी में, मोहब्बत रही चार दिन जिंदगी में, और रहा चार दिन का असर जिंदगी भर। अरे गजब तेरी, अरे ये तो हम भी नहीं समझ सके यार शायरी, अब समझ में आया। अब बोलते हैं, देखो उनका कहना है कि मोहब्बत रही जिंदगी में चार दिन और चार दिन का असर रहा जिंदगी भर। दो वाह, चलो बढ़ते हैं आगे। देखो जल्दी बताओ, स्टेटमेंट सही है कि गलती? गलत है, इसको सही करो, देखो कैसे होगा। यहां तक तो ठीक है, टी को कर दो इधर, बोलो, आ डी को कर दो इधर। अच्छा सिंबल चेंज होगा क्या? चेंज होगा तो वही रहेगा। अब देखो इधर कर दो डी को, आ इधर कर दो भी को, लेकिन यहाँ चेंज हो जाएगा, बड़ा बराबर के जगह क्या आ जाएगा? छोटा बराबर। अब सही है। अब चलो टी से एफ चले जाओ, तो तुम जाओ टी से एफ, तुरंत देख लो उल्टा पलटेगा, यहाँ पे पलटेगा ना। अब देखो टी से एफ जाओगे तो एगो सिंबल आएगा बड़ा बराबर आ एगो बड़ा, दोनों में रिलेशन बना, बोलो बना या नहीं बना? अब बताओ ये सिंबल कौन सा आएगा? बड़ा, लेकिन उल्टा है तो क्या हो जाएगा? छोटा। बताओ यहाँ पे छोटा है क्या? तो ये तो गलत है, है ना। अब चलो डी से के, तो भैया हमको जाना है डी से के, सिंबल आया बड़ा और बराबर, बोलो, लेकिन दोनों में तो क्वेश्चन में यही आएगा, लेकिन उल्टा डायरेक्शन है तो ये भी ना पलट जाएगा। अब क्या आएगा? छोटा। छोटा है क्या? गलत है। अच्छा बताओ आइदर और है कि neither nor? Either neither, very good. तो आंसर मारो न तो एक न ही दो। नाइदर इसलिए हुआ कि कंक्लूजन गलत है लेकिन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम नहीं है, इसलिए कहां गया? नाइदर नॉर में। ठीक है, नेक्स्ट ग्यारह के बाद बारह, बारह नंबर देखो। अच्छा बोलो स्टेटमेंट सही है कि गलत है? गलत है। फिर बदल दो इसको, टी को इधर करो, बोलो बोलो, आ डी को इधर करो, सिंबल वही रहेगा, डी को इधर करो आ भी को इधर करो, आ इसको बदल दो, बदल गया। अब बना लो, डी से एफ जाओ, कहां जाओ? डी से एफ जाओ। सिंबल देखो बड़ा बराबर बड़ा और बराबर, बोलो रिलेशन बनेगा? क्वेश्चन में बड़ा आएगा लेकिन उल्टेंगे छोटा हो जाएगा। अच्छा काहे उलट रहे हैं? उल्टा जा रहे हैं, छोटा आएगा, यहां पे है तो ये तो सही है नहीं। अब देखो भी से के, तो तुम चल जाओ भी से के, तो बड़ा बराबर छोटा बराबर, रिलेशन नहीं बनेगा, गलत हो जाएगा। बोलो तो आंसर यदि निष्कर्ष एक सत्य है। कोई दिक्कत? क्लियर है ना? क्या रे तू कंफ्यूज है, क्या हुआ? चल आगे चलते हैं नेक्स्ट। ये बताओ तो स्टेटमेंटवा सही है कि गलती? सही है, पक्का सही है? तो चलो बना दो, एफ से के चले जाओ, एफ से के जाओ, तो छोटा बराबर और बराबर, बोलो रिलेशन बनेगा? तो छोटा बराबर उलट जाएगा ना, बड़ा बराबर हो जाएगा। नहीं बुझ रहे हो का? काहे उल्टेगा? उल्टा है तो ये वाला सिंबल यहां पे है क्या? तो गलत हो गया, ये गलत हो गया। अब चलो डी से एफ, डी से एफ बराबर छोटा बराबर और बराबर, रिलेशन बनेगा? रिलेशन बनेगा? डिसीजन कौन लेगा? छोटा बराबर, छोटा बराबर, यहां पे है क्या? यो गलत है। बोलो आइदर कि नाइदर? आइदर नाइदर, क्योंकि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम नहीं है। क्लियर है? बढ़े आगे, चलें आगे, नेक्स्ट पे आ जाओ। किसी को डाउट अभी तक कुछ कहीं थोड़ा सा भी? नेक्स्ट पे आओ।
पीडीएफ ससुरा पीडीएफ डाले हैं बारह बजे, अभी एकरा पीडीएफ नहीं मिला। ऑफिस में आया है एक बजे, एकरा पीडीएफ। कल से हम आप लोग को पीडीएफ जीके का, रीजनिंग का और मैथमेटिक्स का तीनों एक साथ दे देंगे, टेंशन नहीं लेना है। तीनों एक साथ दे देंगे, दो चार पाँच रुपया जितना हमारे पड़ेगा जीरोक्स में खाली उतना दे दीजिएगा, आप जीरोक्स पीडीएफ ले लीजिएगा। देखिए संख्या बढ़ेगा तो घटिए जाएगा, तो घट जाएगा तो क्लास में बैठिए, पीडीएफ आपके सीट पे पहुंच जाएगा। हमेशा तो हम यही करते हैं, ठीक है, क्लियर है? तो कल से हम आपको तीनों का दे देंगे। सात से आठ जीके करिए, सात से आठ वाला जो जीके है ना उसमें हम ग्यारह सौ सवाल को करवा रहे हैं ग्यारह दिन में। आज एक सौ सवाल लगभग हुआ होगा, बोलो ना कि हाँ। कुछ लोग थे शायद आप लोगों में से लाइव उसमें, और कुछ लोग क्लास में भी बैठे हुए थे। अच्छा एक बात बताओ, ग्यारह सौ का दस परसेंट कितना होगा? एक सौ दस, ए दस परसेंट बेसी होगा। ग्यारह सौ का एक परसेंट निकालो, ग्यारह गो। आ एग्जाम में सवाल आएगा कै गो? दस गो। आए हो तो हमारा मास्टर में हमारा सेलेक्ट किया हुआ ग्यारह सौ क्वेश्चन में एको परसेंट का चांस ना है कि एग्जाम में सवाल आएगा। इतना तो तुम यार हम पे भरोसा करिए सकते हो। आ हम तोरा से ग्यारह महीना थोड़ो मांग रहे, ग्यारह दिन हमरा दो, आ एक परसेंट भरोसा करो, तुम मुझे खून दो मैं तुझे आजादी दूंगा। तुम हमारा ग्यारह दिन दे दो, हम तुमको रिजल्ट दे देंगे। इसमें तुम जुड़ो। इसका टाइमिंग है सात पीएम में, सात से आठ। हम चलेंगे आठ पीएम से नौ, साढ़े नौ, सवा नौ जितना तक चलें। और फिर नौ तीस पीएम से शुरू होगा क्या? मैथ। अब मैथों में ग्यारह दिन ग्यारह टॉपिक, ऐसा टॉपिक जिससे एग्जाम में सवाल दो सौ परसेंट पूछेगा। आज शायद टाइम एंड वर्क है, टाइम एंड वर्क है ना? ये बताओ तो टाइम एंड वर्क से एग्जाम में सवाल नहीं पूछेगा क्या? तो एक घंटा डेढ़ घंटा पढ़ लो। हमारा।